हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका UPITIINSTRUCTOR के इस ऑनलाइन यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। आज हम बात करेंगे 500 उन क्वेश्चंस के बारे में जो आने वाले एग्ज़ाम में आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होंगे, चाहे वो UPITIINSTRUCTOR का हो, यूपी ट्रिपल एस सी जेई का हो, या यूपी एनएचएम का हो, या कोई भी अदर जो आपका एग्ज़ाम है जिसमें स्टैटिक जीके आपसे पूछी जाती है। तो समय को ज़्यादा बर्बाद ना करते हुए हम शुरू करते हैं। और मैं आशा करूंगा कि आप अगर इस वीडियो से सहमत हैं, इस कंटेंट से सहमत हैं, आपको कंटेंट अच्छा लग रहा है, तो आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे और इसे शेयर भी करेंगे। तो और देर न करते हुए चलिए शुरू करते हैं। सबसे पुराना वेद जो है ऋग्वेद है। उड़ीसा में कोणार्क मंदिर का निर्माण राजा नरसिंह देव प्रथम ने कराया था। अंकोरवाट का मंदिर कंबोडिया में स्थित है। महाराजा रणजीत सिंह के राज्य की राजधानी लाहौर थी। मीराबाई समकालीन थी चैतन्य महाप्रभु के। बाबरनामा में किस हिंदू साम्राज्य का उल्लेख है? तो है उसका मेवाड़ आंसर। भारत में मुस्लिम शक्ति की स्थापना तराइन के द्वितीय युद्ध से मानी जाती है। किसने नालंदा विश्वविद्यालय का भ्रमण एवं उसमें अध्ययन किया था? तो ह्वेनसांग ने नालंदा विश्वविद्यालय का भ्रमण और उसमें अध्ययन किया था। सिंधु घाटी सभ्यता का भारत में स्थित स्थान है लोथल। अकबर द्वारा जरी कलम की उपाधि मोहम्मद हुसैन को दी गई थी। हर्ष के समय की सूचनाएं हर्षचरित में दी गई हैं। मुगलकालीन भारत में राज्य की आय का प्रमुख स्रोत था भू राजस्व। दक्षिण में बहमनी राज्य का संस्थापक हसन गंगू था। अष्टप्रधान मंत्रिमंडल जो थे शिवाजी के शासन के समय थे। अमीर खुसरो दरबारी कवि था अलाउद्दीन खिलजी का। चोल प्रशासन की विशेषता थी ग्राम प्रशासन की स्वायत्तता। कर्नाटक युद्ध अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के मध्य लड़ा गया। मध्यकालीन भारत के यशस्वी विजेता थे विज्ञानेश्वर। युद्ध में प्रथम बार एक पक्ष द्वारा तोपों का प्रयोग पानीपत के प्रथम युद्ध में हुआ। टोपरा तथा मेरठ से दो अशोक स्तंभ दिल्ली लाए गए फिरोज शाह तुगलक के द्वारा। सुमेलित नहीं है कालीबंगा और हरियाणा कि कालीबंगा हरियाणा राज्य में नहीं है, राजस्थान में है। सोनगिरी का ऐतिहासिक दिगंबर जैन तीर्थ स्थल है मध्य प्रदेश। पैगंबर हजरत मोहम्मद साहब का जन्म हुआ था 570 ईस्वी में पूर्व में, सॉरी ईस्वी में। बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म दोनों का विश्वास था। कर्म तथा पुनर्जन्म सिद्धांत सही है। पंजाब में अमृतसर नगर की स्थापना गुरु रामदास द्वारा की गई।
गांधार कला शैली संश्लेषण है भारतीय तथा यूनानी कला का। हड़प्पा संस्कृति की जानकारी का प्रमुख स्रोत है पुरातात्विक खुदाई। सिंधु सभ्यता आद्य ऐतिहासिक काल की है। बोगाज दुई महत्वपूर्ण है क्योंकि मध्य एशिया से प्राप्त प्राचीन अभिलेख हैं। किसने आर्यों के आदि देश के बारे में लिखा था? तो वो थे बाल गंगाधर तिलक। मिलिंद पन्हो एक पाली ग्रंथ है। रज्जुक थे मौर्य शासन में अधिकारी। भाग और बलि थे राजस्व के स्रोत। सर्वकर सिंचाई पर लगाया जाने वाला एक कर है। आजीवक समुदाय के संस्थापक थे मक्खली गोसाल। चंद्रगुप्त का प्रभाव प्राचीन भारत में सिद्ध करने वाला अभिलेख कौन सा माना जाता है? तो वह रुद्रदामन का जूनागढ़ शिलालेख। किस बौद्ध धर्म में संघ जीवन के नियम है? तो वो है विनय पिटक में। खजुराहो के मंदिर किसने बनवाए? तो वो थे चंदेलों में। देखिए, आप देख पा रहे होंगे कि इसमें बीच बीच में आपको ये कुछ सन दिखाई दे रहे होंगे, तो उन्नीस सौ पचानवे, उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ सत्तानवे। तो देखिए, ये प्रीवियस ईयर के कुछ बेस्ट क्वेश्चन हैं जो मैं आपके लिए अपने जो हैंड रिटन नोट्स हैं उनके माध्यम से लेकर आया हूँ। तो ये प्रीवियस ईयर में ऑलरेडी पूछे जा चुके क्वेश्चन हैं, तो इसीलिए ये मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होते हैं आपके आने वाले एग्जाम्स में। ज़्यादातर एग्जाम्स में आपको ये क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रस्थानई में सम्मिलित नहीं है, तो वो है भागवत। कर्म का सिद्धांत संबंधित है मीमांसा से। मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज है, वो है चावल। इसमें सम्मिलित नहीं है राम, राजा राम मोहन राय आदि ब्रह्म समाज से सम्मिलित नहीं है। देसी राज्यों में कौन यथावत समझौते का पक्षधर था? तो वो था हैदराबाद। अर्धनारीश्वर मूर्ति में आधा पुरुष तथा आधा पार्वती देव और उसकी शक्ति का योग का प्रतीक है। इसमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो हरिसेन समुद्रगुप्त का राजकवि है, ना कि हर्ष का। जवाबित थे कौन थे? वो राजकानून थे। अकबर ने लिखी है आईने दस दहसाला। मोहम्मद तुगलक ने लिखी का प्रतीक है मुद्रा। इल्तुतमिश चहलगानी अमीरी प्रथा और शेरशाह सड़क आजम। देखिए, इस क्वेश्चन में आपको कथन और कारण दिए गए हैं। तो राज्य के मामले में शिवाजी एक मंत्रिपरिषद से परामर्श लेते थे, ये बात बिल्कुल सही है। प्रत्येक मंत्री अपने विभाग पर स्वतंत्र प्रभाव रखता था, ये गलत है। किस राजवंश के अंतर्गत विजारत का चरमोत्कर्ष हुआ? तो तुगलक राजवंश के अंतर्गत विजारत का चरमोत्कर्ष हुआ। रणजीत सिंह किस मिसल से संबंधित थे? तो सुकरचकिया मिसल से संबंधित थे। चतुराईपूर्ण निष्क्रियता जॉन लॉरेंस ने की है। काव्य शैली का प्राचीनतम नमूना किसके अभिलेख में है? तो काठियावाड़ के रुद्रदामन के अभिलेख में है। तोलकप्पियम ग्रंथ संबंधित है व्याकरण एवं काव्य से। ये एक तमिल ग्रंथ है। कौन सा बंदरगाह पोंडू के नाम से the Periplus of the Erythraean Arikamedu Sea के लेखक का ज्ञाता था? भुवनेश्वर द्वारा भुवनेश्वर तथा पुरी मंदिरों की शैली कौन सी है? वो है नागर शैली। देखिए जो पहला इसके ऊपर वाला जो क्वेश्चन है, कौन सा बंदरगाह पोडुक के नाम से the Periplus of the Erythraean Sea के लेखक के ज्ञाता है तो वो है अरिकमेडु। इसका जो आंसर है वो अरिकमेडु है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अलाउद्दीन के दक्षिणी अभियान का धन प्राप्ति के लिए अभियान था, ये बात बिल्कुल सही है। वह दक्षिणी राज्यों को कब्जे में करना चाहता था, ये बात बिल्कुल गलत है। अलाउद्दीन सिर्फ दक्षिण अभियान के तहत वो धन प्राप्ति करना चाहता था। जियासुद्दीन बरनी तारीख फिरोजशाही से संबंधित हैं। हसन निजामी ताजुल मासिर से संबंधित संबंधित हैं। मिनहाज उस सिराज की उपाधि तबकात ए नसीरी की उपाधि कहलाती है। याह्या बिन अहमद सरहिंदी तारीख मुबारक शाही से संबंधित है। कथन और फिर से कारण की अगर बात करें तो देखिए 1750 ईस्वी तक मराठा साम्राज्य पेशवा की अध्यक्षता में एक परिसंघ बन गया था। शाहू के उत्तराधिकारी पेशवा की इच्छा पर निर्भर करते थे। देखिए ये इसका जो कारण है और इसकी जो व्याख्या है वो एकदम सही है। ताम्रपाषाण में महाराष्ट्र के लोग मृतकों की किस प्रकार दफनाते थे? तो उत्तर से दक्षिण की ओर। फिरोज शाह तुगलक नहरों का निर्माण कराया, बलबन नौरोज और अलाउद्दीन दीवान रियासत और जहांगीर सर थॉमस रो से संबंधित हैं। भारत में आने का कालक्रम पुर्तगाल, डच, अंग्रेज और फ्रांसीसी। पुर्तगाल चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में आए, फिर डच पंद्रह सौ छियानवे में, अंग्रेज सोलह सौ में और फ्रांसीसी सोलह सौ चौंसठ में गए आए थे। पुर्तगाली सबसे पहले आए थे और सबसे लास्ट में गए हैं। किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है? तो सामवेद का। वासुदेव कृष्ण की पूजा सर्वप्रथम प्रारंभ किसने की थी? तो भागवतों ने। कपिल मुनि द्वारा प्रतिपादित दर्शन प्रणाली कौन सी है? तो वो है सांख्य दर्शन। मुगल काल का ऐतिहासिक विवरण मिला तो किसे? गुलबदन बेगम ने लिखा है। शून्यता के सिद्धांत को सर्वप्रथम प्रतिपादित किया तो नागार्जुन जी ने। एलोरा में गुफाओं तथा शैलाकृति शैलकृत मंदिरों का संबंधित है हिंदुओं, बौद्ध तथा जैनों से। पानीपत का तृतीय युद्ध सत्रह सौ इकसठ में, हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर में, तराइन का युद्ध ग्यारह सौ बानवे में, असीरगढ़ का युद्ध सोलह सौ एक में हुआ। राज्य के खर्च पर हज की व्यवस्था फिरोज शाह तुगलक ने की। अकबर द्वारा अपनाई गई सहुलकुल की नीति आधारित थी राजनीतिक उदारता पर, धार्मिक सहनशीलता पर, उदारवादी सांस्कृतिक दृष्टिकोण पर। किस स्थल की खुदाई से प्राचीनतम लोहे के उपयोग के प्रमाण मिले हैं? तो अतरंजी खेड़ा की खुदाई से प्राचीनतम लोहे के उपयोग के प्रमाण मिले हैं। कारण और कथन की अगर बात करें तो लगभग दो वर्ष के अभियान के पश्चात सिकंदर ने भारत छोड़ा था, ये बिल्कुल सही बात है। वह चंद्रगुप्त वह चंद्रगुप्त मौर्य से पराजित हुआ, जी नहीं। किस समाज सुधार संगठन की स्थापना महाराष्ट्र में हुई? तो योग क्षेम सभा की स्थापना महाराष्ट्र में हुई थी। द्रविड़ शैली के मंदिरों में गोपुरम यानी कि तोरण के ऊपर बने अलंकृत एवं बहुमंजिला भवन से है। मुगल सम्राट जिसने सर्वाधिक संख्या में हिंदू अधिकारियों का की नियुक्ति की वो है औरंगजेब। जहांगीर के दरबार में पक्षियों का सबसे बड़ा चित्रकार था तो वो था मंसूर। बौद्ध धर्म के विषय में सही कथन है, उसने वर्ण एवं जाति को स्वीकार नहीं किया। उसने ब्राह्मण वर्ग की सर्वोच्चता एवं सामाजिक कुरीतियों को चुनौतियां दी। कालिदास द्वारा रचित मालविकाग्निमित्रम नाटक का नायक है तो अग्निमित्र है। होलियोधेरस का बेसनगर अभिलेख संदर्भित है तो वासुदेव से संबंधित है। अभिलेखी साक्ष्य से प्रकट होता है कि एक नंद राजा के आदेश पर एक नहर खोदी गई थी तो कलिंग में खोदी गई थी। कौन बुद्ध के जीवन काल में ही संघ प्रमुख होना चाहता था तो वो था देवदत्त। उपनिषद काल के राजा शासक या कि अश्व अश्वपति थे, कौन थे? कैकेय के। नचिकेता एवं यम संबद्ध हैं कठोपनिषद में। वैदिक नदी यानी कुंभा कहाँ है? अफगानिस्तान में। अनवर ए सुहैली अनुवाद है किसका? पंचतंत्र का। अलाउद्दीन खिलजी का कौन सा सेनाध्यक्ष तुगलक वंश का सुल्तान बना? तो गाजी मलिक, जिसे गियासुद्दीन तुगलक भी कहते हैं। बीजापुर के सुल्तान ने किस सेना नायक को वर्ष सोलह सौ उनसठ में शिवाजी को दबाने के लिए भेजा था? तो वो था अफजल खां को। तीर्थ यात्रा के समय अशोक के स्थानों का अनुगमन क्रम क्या है? तो गया, इसके बाद कुशीनगर, फिर है लुम्बिनी, फिर कपिलवस्तु, फिर सारनाथ, फिर श्रावस्ती। एलोरा गुफाओं का निर्माण राष्ट्रकूटों ने करवाया। आरंभिक वैदिक संहिता में सर्वाधिक वर्णित नदी सिंधु नदी है। देवगिरी लिपि का प्राचीनतम रूप, प्राचीन रूप क्या कौन सा है? तो ब्राह्मी। रामानुज के अनुयायी वैष्णव थे। आदिशंकर शंकराचार्य का जन्म केरल में हुआ। सिंधु घाटी सभ्यता का पत्तन नगर कौन सा था? लोथल। किसने खंभात में तोड़ी गई मस्जिद के पुनर्निर्माण के लिए आर्थिक सहायता प्रदान की? तो वो थे जय सिंह सिद्धराज। चित्रगुप्त स्वामी मंदिर है उज्जैन में। भारत की विशालतम नदी की मूर्ति बृहदीश्वर मंदिर में है। किसे एक नए संवत चलाने का यश प्राप्त है? तो वो है लक्ष्मण सेन। गीत गोविंद के गीतकार किस भाषा का अलंकृत करते थे? तो लक्ष्मण ये इसमें कुछ गलत गलती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करें तो सोमपुर महाविहार का निर्माण धर्मपाल ने कराया। किस स्रोत में अशोक के राज्यकाल में तृतीय बौद्ध संगीति का साक्ष्य दिखाई देता है? तो दीपवंश और महावंश में। सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र वीणा है। प्रथम बौद्ध संगीति की अध्यक्षता महाकश्यप द्वारा की गई। पूर्व का सिराज जौनपुर को कहा जाता है। कल्हड़ की राज तरंगिणी को किसने आगे बढ़ाया? तो जौनराज एवं श्रीवर ने। मदुरा विजय में अपने पति के विजय अभियानों का वर्णन किया गंगा देवी ने। तो इनके पति का नाम था बुक्का प्रथम। एक तरफ संस्कृत मुद्रा लेख के साथ चांदी के सिक्कों का प्रचलन महमूद गजनी ने कराया। सल्तनत काल में डाक व्यवस्था का विस्तृत विवरण दिया इब्न बतूता ने। किस बंदरगाह के अंतर्गत सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे? औरंगजेब। किस बादशाह के अंतर्गत सॉरी सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे औरंगजेब के। किस इतिहासकार ने दीन इलाही धर्म को एक धर्म कहा? तो अब्दुल कादिर बदायूनी। लोक निर्माण विभाग की स्थापना सर्वप्रथम किसने की? तो फिरोज शाह तुगलक ने। बनारस एवं इलाहाबाद के तीर्थ यात्रा पर कर की समाप्ति किसने की? कविंद्र कविंद्राचार्य ने। और इन्होंने किसके मुगल बादशाह के सामने बनारस के पंडितों का नेतृत्व किया था? तो वो यही थे कविंद्राचार्य। दारा शिकोह ने किस शीर्ष के अंतर्गत उपनिषदों का फारसी में अनुवाद कराया? तो सिर्रे अकबर के अंतर्गत। सुमेलित करना है राजा को राज्य से। देखिए प्रद्योत अवंती के राजा थे, उदयन वत्स के राजा, प्रसेनजित कोसल और अजातशत्रु मगध के। कौन सा मकबरा द्वितीय ताजमहल कहलाता है? सबिया उद दुरानी यानी बीबी का मकबरा औरंगाबाद में है, इसे द्वितीय ताजमहल कहा जाता है। सितार मिश्रण है वीणा व तंबूरा का। मुगल शासकों का सही कालानुक्रम है। देखिए सबसे पहले जहांगीर, उसके बाद मोहम्मद शाह, फिर अहमद शाह अब्दाली और फिर बहादुर शाह आया। भारत तथा रोम के बीच प्राचीनतम घनिष्ठता का प्रमाण किस पुरास्थल की खुदाई से मिलता है? तो अरिकमेडु यानी कि पौंडीचेरी में जो अरिकमेडु पड़ता है उसकी खुदाई में मिलता है। महाभारत के फारसी अनुवाद का शीर्षक कौन सा है? रज्जनामा। सल्तनत काल की दो प्रमुख मुद्राएं हैं जीतल और रुपया। दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण औरंगजेब ने कराया। सबसे पुराना राजवंश है सातवाहन वंश। इसे सुमेलित करना है। देखिए चंद्रगुप्त मौर्य पियदस्य से संबंधित है, बिंदुसार अमित्रघात को कहा जाता है, अशोक सेंड्रोकोट से संबंधित है, चाणक्य है तो वो विष्णुगुप्त से संबंधित है। कथन ए और कथन कारण दिए गए हैं। तो देखिए कथन क्या है? कुशीनगर मल्ल गणराज्य की राजधानी थी, बिल्कुल सही।
और महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कुशीनगर में हुआ, ये बात भी बिल्कुल सही है। सम्राट हर्षवर्धन ने दो महान धार्मिक सम्मेलनों का आयोजन किया था, कन्नौज तथा प्रयाग में। अपने शासनकाल में ही उत्तराधिकारी घोषित करते थे चोल। कालानुक्रम बताना है, देखिए सबसे पहले पद्मिनी, इसके बाद दुर्गावती, फिर ताराबाई, फिर अहिल्याबाई आई। भक्ति आंदोलन के प्रणेता थे अलवर संत कृष्णदेवराव राय के दरबार में। अष्ट कवि कौन थे? तो आठ तेलुगु कवि थे। आदिल शाही संबंधित हैं बीजापुर से, कुतुब शाही गोलकुंडा से, निजाम शाही अहमदनगर से, इमाद शाही बरार से। तक्कोलम का युद्ध चोल एवं राष्ट्रकूटों के मध्य लड़ा गया। किस सिख गुरु ने विद्रोही राजकुमार खुसरो की सहायता से धन एवं आशीर्वाद से की थी? गुरु अर्जुन देव। तीसरी शताब्दी में वारंगल प्रसिद्ध था हाथी दांत के काम हेतु। एलिफेंटा गुफाएं हैं श्रवणबेलगोला गोला मूर्ति के लिए संबंधित है। सबसे ऊंची गोमतेश्वर की मूर्ति है। खजुराहो मंदिर के लिए प्रसिद्ध है और सांची अपने स्तूपों के लिए प्रसिद्ध है। ये भोपाल में है। चैत्य एवं बिहार में अंतर। चैत्य पूजा स्थल है जबकि बिहार निवास स्थान है। भोजशाला मंदिर की अधिष्ठानी देवी भगवती सरस्वती। महान कवि रविंद्रनाथ टैगोर एक महान चित्रकार के रूप में उभरे जब उनकी आयु थी सत्तर वर्ष। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल में घरों में कुएं के अवशेष मिले हैं? तो मोहनजोदड़ो में पाए गए हैं। दक्षिण भारतीय राज्य जो नौसैनिक शक्ति हेतु प्रसिद्ध था वो था चोल। अकबर ने सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध किस राजपूत गृह से किए? तो कछवाहों से। औरंगजेब ने किन दो दक्षिण भारतीय राजाओं राज्यों पर विजय प्राप्त की थी? बीजापुर और गोलकुंडा। राजधानी दिल्ली से दौलताबाद किसने स्थानांतरित की? तो वो थे मोहम्मद बिन तुगलक। आगरा शहर की स्थापना सिकंदर लोदी ने की। त्रिरत्न सिद्धांत दिया जिसमें त्रिरत्न है सम्यक ज्ञान, चित्रण और सम्यक धारण, तो वो जैन धर्म में दिया गया। शंकराचार्य आठवीं शताब्दी के संत थे। इन्होंने बौद्ध तथा जैन धर्मों के विस्तार पर रोक लगाई, ये बिल्कुल सही बात है। दिल्ली में जंतर मंतर का निर्माण जयसिंह द्वितीय ने कराया। अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह के पिता का नाम अकबर शाह द्वितीय था। उत्तरी तथा उत्तरी पश्चिमी भारत के सर्वाधिक तांबे के सिक्के जारी किए कुषाणों ने। प्राचीन भारत में निशाका संबंधित है स्वर्ण आभूषण से। भगवान महावीर का प्रथम शिष्य था जमाली। अठारह सत्तावन में इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया गया लॉर्ड कैनिंग के द्वारा। न्याय दर्शन को प्रचारित किया था गौतम ने। सोनगिरी जहां 108 जैन मंदिर बने हुए हैं, किससे सन्निकट स्थित है? दतिया के, ये ग्वालियर के पास पड़ता है। गोविंद महल स्थित है ग्वालियर में। महाराष्ट्र में गणपति पर्व का शुभारंभ बाल गंगाधर तिलक ने कराया। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरून बदरुद्दीन तैयब जी अठारह सौ सत्तासी में मद्रास में। स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, किसने कहा था? ये बाल गंगाधर तिलक जी ने कहा था। प्राचीन स्थल जहाँ छह हजार मुनियों की सभा में संपूर्ण महाभारत कथा का वाचन किया गया है, वो है नैमिषारण्य। चुनारगढ़ की अनूप वेदिका संबंधित है भर्तृहरि से। बौद्ध दर्शन के अनुसार आत्मा की सत्ता नहीं है। किसने प्रतिपादित किया भाग्य ही सब कुछ निर्धारित करता है, मनुष्य असमर्थ होता है? तो आजीविकों ने ये निर्धारित प्रतिपादित किया था। बुद्ध के चार आर्य सत्यों का सही क्रम है दुख है, दुख का कारण है, दुख का निरोध है, दुख निरोध का मार्ग है। सत्य शोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फूले ने की थी। वस्त्रों के लिए कपास की सर्वप्रथम खेती भारत में की गई। मोहम्मद तुगलक की प्रतीक मुद्रा योजना विफल हुई, बिल्कुल सही। मोहम्मद तुगलक का मुद्रा निर्गमन पर उचित नियंत्रण नहीं था, ये बात भी बिल्कुल सही है। चाणक्य बचपन का नाम विष्णुगुप्त। हड़प्पन संस्कृति के शैलकृत स्थापत्य के प्रमाण धौलावीरा से मिलते हैं। भारत में अंग्रेजों के अंग्रेजों ने प्रथम मदरसा कलकत्ता में बनाया। सूची फर्स्ट का मिलान सूची टू से करना है, तो देखिए ऑलरेडी मैंने मिला के आपको उसमें रखा हुआ है। तो देखिए लच्छू महाराज जी कथक से संबंधित हैं, फयाज खान ध्रुपद से संबंधित है, सिद्धेश्वरी देवी ठुमरी से संबंधित हैं, तलत महमूद गजल से संबंधित हैं, शेख निजामुद्दीन औलिया शिष्य थे बाबा फरीद के। नेहरू जी पक्षधर थे परंतु गांधी जी नहीं, ये किसने कहा? भारी औद्योगिकरण के टाइम पर ये बोला गया। उपनिषदों के प्रति नेहरू की श्रद्धा नहीं थी, यह बिल्कुल गलत बात है, यानी कथन असत्य है। उनकी दृष्टि वैज्ञानिक थी, ये सत्य है। अष्टाध्यायी के लेखक पाणिनि हैं। अर्ध शंकरा आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित चार मठ जोशी मठ, द्वारका और पुरी और श्रृंगेरी मठ, ये चार जो मठ हैं वो आदि शंकराचार्य जी द्वारा स्थापित चार मठ हैं। सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी के लेखक हैं गोपाल कृष्ण गोखले। तृतीय संगम हुआ था मदुरई में। योग दर्शन के प्रतिपादक पतंजलि। आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ है श्रेष्ठ। सूर्य मंदिर कोणार्क में है। मगध के किस शासक ने राज्यारोहण में अपने पिता की हत्या की और स्वयं भी इसी कारण मारा गया? तो वो था अजातशत्रु। हर्ष के दरबार में ह्वेनसांग को किसने भेजा? तो वह स्वयं आया था। अकबरनामा किसने लिखा? अबुल फजल ने। मनुस्मृति किससे संबंधित है? वो कानून से संबंधित है। किस पुरास्थल में पाषाण संस्कृति से लेकर हड़प्पा संस्कृति तक के संस्कृत सांस्कृतिक अवशेष प्राप्त हुए हैं? तो वो मेहरगढ़ है। गंगा घाटी में धान की खेती प्राचीनतम प्रमाण लोहरादीप से मिले हैं। वैदिक काल में किस जानवर को अधन्य माना गया है? तो वो गाय को माना गया है। महावीर का प्रथम अनुयायी तो वो जमाली था। गौतम बुद्ध की माँ किस वंश की थी? तो कोली वंश की। भारत के किस शिलाश्रय में सर्वाधिक चित्र प्राप्त हुए हैं? तो वो भीमबेटका में। सारनाथ स्तंभ का निर्माण अशोक ने कराया। योग दर्शन के प्रतिपादक पतंजलि हैं। कौन सा बौद्ध धर्म सोलह महाजनपदों का उल्लेख करता है? तो वो है अंगुत्तर निकाय। विक्रमशिला महाविश्वविद्यालय की स्थापना करने वाला पाल शासक कौन था? धर्मपाल। मोहम्मद गौरी ने जयचंद्र को किस युद्ध में पराजित किया? तो वो चंदावर का युद्ध था, जो ग्यारह सौ चौरानवे में लड़ा गया। पट्टा एवं कबूलियत की व्यवस्था शेरशाह ने कराई। मुगलों और मेवाड़ के राजा के बीच चित्तौड़ की संधि किसके काल में हस्ताक्षरित हुई थी? तो वो जहांगीर के शासनकाल में 1615 ईस्वी में हुई थी चित्तौड़ की संधि। कथन ए और कारण क्यू बी देखते हैं। देखिए, मोहनजोदड़ो हड़प्पा नगर अब विलुप्त हो गए हैं, ये बिल्कुल सही है। वह खुदाई के दौरान प्रकट हुए थे, ये बात बिल्कुल सही है। स्थापित हिंदू घाटी सभ्यता के नदियों के तट पर है तो सिंधु झेलम और चुनाव के तट पर बसी थी। बौद्ध धर्म के विस्तार के कारण थे धर्म की सादगी, दलितों के लिए विशेष अपील, धर्म की मिशनरी भावना, स्थानीय भाषा का प्रयोग। अशोक द्वारा स्थापित सबसे सुरक्षित स्तंभ लौरिया नंदनगढ़ का स्तंभ है। पुराणों की संख्या अठारह है। पुराणों के अनुसार चंद्रवंशी शासकों का मूल स्थान कौन सा है? तो प्रतिष्ठानपुर, प्रयागराज। राष्ट्रकूटों द्वारा एलोरा पहाड़ियों में निर्मित गुफा मंदिर औरंगाबाद महाराष्ट्र में है। उज्जैन का प्राचीन नाम अवंतिका है। किस मुगल बादशाह का को दो बार सिंहासन रोहण हुआ तो वो औरंगज़ेब है। उपनिषदों की फारसी में रूपांतरण शाहजहां के समय में हुई थी। पत्थर पर प्राचीनतम शिलालेख किस भाषा में थे? तो वो प्राकृतिक भाषा में थे। कथन, कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति से उसका धर्म संप्रदाय या जाति न पूछे, ये रामानंद जी ने कहा था। पाणिनि और पतंजलि समकालीन थे। शुंग के प्राचीन श्रावस्ती नगर का नगर विन्यास अर्धचंद्राकार तरीके से होता था। अफ़गानिस्तान के आर्यों के संबंध की सूचक नदी कौन सी है? तो कुंभा या क्रमु। बौद्ध संघ में प्रथम भिक्षुणी का प्रवेश वैशाली में हुआ था। प्रजापति गौतमी बौद्ध की सौतेली माँ ये प्रथम भिक्षुणी थी। किसके शासक सिक्कों पर बुद्ध का अंकन हुआ? तो कनिष्क के सिक्कों के द्वारा पर बुद्ध का अंकन हुआ। आबू का जैन मंदिर बना है संगमरमर से। महान जैन विद्वान हेमचंद्र कौन है? तो कुमारपाल की सभा में ये हेमचंद्र जो महान जैन विद्वान थे वो थे।
पृथ्वीराज चौहान पृथ्वीराज तृतीय का प्रसिद्ध नाम है। चित्तौड़ का कीर्ति स्तंभ राणा कुंभा ने बनवाया। अब्दुल रहीम खाने खाना का मकबरा दिल्ली में है। खजुराहो के मंदिर चंदेलों ने बनवाए। कोपेनहेगन संग्रहालय की सामग्री से पाषाण कांस्य और लौह युगीन तथा त्रियुगीन विभाजन किया गया थॉमसन ने। प्रथम गुप्त शासक जिसको परम भागवत की उपाधि मिली है वो है चंद्रगुप्त द्वितीय को। यापनीय संप्रदाय जैन धर्म से संबंधित है। गीत गोविंद के रचयिता जयदेव। देखिए, इस कुछ स्मारक और उनके निर्माताओं की अगर मैं बात करूँ तो अलाई दरवाज़ा दिल्ली में है, जिसे अलाउद्दीन खिलजी ने बनवाया। बुलंद दरवाज़ा फतेहपुर सीकरी में है, जिसे अकबर ने बनाया। मोती मस्जिद आगरा में है, जिसका निर्माण शाहजहां ने करवाया। मोती मस्जिद दिल्ली, जिसका निर्माण औरंगज़ेब ने कराया। एकता व्यवस्था इल्तुतमिश के शासनकाल में थी। मुगल सम्राट औरंगज़ेब का वाद्य यंत्र वीणा है और राजकुमार जो अपनी पिता की मृत्यु के लिए उत्तरदायी था वो था अजातशत्रु। किस राज्य में गौतम बुद्ध का महापरिनिर्वाण हुआ था? तो मल्ल गणराज्य, जो कि कुशीनगर में था। बुद्ध ने सर्व सर्वाधिक उपदेश दिए श्रावस्ती में। पहला गुप्त शासक जिसने सिक्के जारी किए थे वो था चंद्रगुप्त प्रथम। महाभाष्य के लेखक पतंजलि समकालीन थे। पुष्यमित्र शुंग के सही कथन है। देखिए, इसमें जो कथन है वो सारे के सारे सही है। तो विक्रमी संवत अट्ठावन ईस्वी पूर्व से आरंभ हुआ, बिल्कुल सही। शक संवत अठहत्तर से आरंभ हुआ, बिल्कुल सही। गुप्त काल सन तीन सौ उन्नीस से आरंभ हुआ, बिल्कुल सही। भारत में मुस्लिम शासन सन उन्नीस सौ बानवे से आरंभ हुआ। कौन सा सूफी संत सर्वप्रथम अजमेर में बसा? तो वो था शेख मोइनुद्दीन चिश्ती। किस सुल्तान ने ब्राह्मणों पर भी जजिया कर लगाया था? तो फिरोज शाह तुगलक। किस शासक ने विदेशों से विदेशों में दूतावास स्थापित किए थे? तो टीपू सुल्तान ने। तेरहवीं और चौदहवीं शताब्दी में भारतीय किसान खेती नहीं करते थे। मक्का की पंद्रहवीं सदी से ये प्रारंभ हुई थी। आगरा की स्थापना सिकंदर लोदी ने की। सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में शिवाजी ने किस मुगल सेना नायक के साथ पुरंदर की संधि पर हस्ताक्षर किए? तो वो थे जय सिंह। हड़प्पाकालीन स्थल और उनकी स्थितियाँ की अगर मैं बात करूँ तो मांडा जम्मू कश्मीर में और दायमाबाद महाराष्ट्र में, कालीबंगा राजस्थान में और राखीगढ़ी हरियाणा में स्थित है। बौद्ध परिवर बौद्ध पवित्र स्थल जो निरंजना नदी के तट पर स्थित था वो है बोध गया। अशोक का समकालीन तुर्मय कहा का राजा था तो वो था मिस्र का। सुमेलित नहीं है, देखिए कर्पूर मंजरी राजेश्वर ने लिखी है, हर्ष ने नहीं। जहांगीर चित्रकार थे अबुल हसन और अफारजा।
इनके दरबार में थे। वैदिक नदियों का आधुनिक नाम कुंभा का नाम है काबुल, परुष्णी का रावी, सदानीरा का गंडक और शत्रुदी का नदी है सतलज। महाभारत के तेलुगु अनुवादों के लिए विख्यात हैं नन्नय एवं टिक्कन। कौन से संगम पत्तन पश्चिमी तट पर थे? तो तोंडी एवं मुसिरी। पांडुवर्धन भक्ति स्थित था उत्तर बंगाल में। अकबर द्वारा सम्मान प्राप्त जैनाचार्य हरिविजय सूरी हैं। किसके सिक्कों पर बगदाद के अंतिम खलीफा का नाम सर्वप्रथम अंकित हुआ? तो वो थे इल्तुतमिश। राजा राममोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी? अकबर द्वितीय ने। औरंगज़ेब की मृत्यु के समय मराठा का नेतृत्व ताराबाई ने किया। चोल राजा जिसने श्रीलंका को पूर्ण स्वतंत्रता दी और सिंघल राजकुमार के साथ अपनी पुत्री का विवाह किया, तो वो थे कुलोत्तुंग। अलवर संत नहीं थे तिरुज्ञान। गौतम बुद्ध द्वारा दीक्षित अंतिम व्यक्ति सुभद्रा सुभद्र मौर्य काल में सीता से तात्पर्य है राजकीय भूमि से प्राप्त आय। फिरोज शाह तुगलक द्वारा स्थापित दार उल सफा यानी एक खैराती अस्पताल। चांदी का सिक्का जिसे टंका जारी किया था इल्तुतमिश ने। गायत्री मंत्र का उल्लेख है ऋग्वेद में। शिव की दक्षिणामूर्ति प्रतिमा किस रूप में प्रदर्शित, किस रूप को प्रदर्शित करती है? तो वो शिक्षक को। चीनी लेखक भारत का उल्लेख किस नाम से करते हैं? तो यंतु। रामायण का फारसी अनुवाद अब्दुल कादिर बदायूनी ने कराया। जहांगीर के विरुद्ध विद्रोह किया खुर्रम, महावत खां और खुसरो ने। कौन जहांगीर के दरबार में ब्रिटिश शासक जेम्स प्रथम का राजदूत बनकर आया? तो वो था विलियम हॉकिंस। बिना बेगार के सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार किया रुद्रदामन प्रथम। दस्तरबंदान कहलाते थे उलेमा, यानी उलेमाओं को दस्तारबंदान कहते थे। औरंगज़ेब ने साहिबात उज जमानी की उपाधि प्रदान की तो जहां आरा को। तेरह सौ छह ईस्वी सन के बाद अलाउद्दीन खिलजी के समय में दिल्ली सल्तनत एवं मंगोलों के बीच सीमा क्या थी? तो सिंधु नदी। सूफी संत महबूब इलाही शेख निजामुद्दीन औलिया को कहा जाता है। अबुल फजल द्वारा अकबरनामा पूरा किया गया सात सालों में। कनिष्क के सारनाथ बौद्ध प्रतिमा अभिलेख की तिथि है इक्यासी ईस्वी सन। विक्रमशिला विश्वविद्यालय के संस्थापक Dharmapala. Indian Society of Oriental Arts का की स्थापना अबनींद्रनाथ टैगोर ने की। भारत में स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन नियमित उपयोग के लिए किया कुषाण वंश के शासक विम कैडफिसेज ने। किस अभिलेख में अशोक का नामोल्लेख हुआ? गुर्जरा अभिलेख में। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने चाय के व्यापारिक 1833 के चार्टर एक्ट एकाधिकार को खो दिया।
संत शंकरदेव संबंधित थे वैष्णव संप्रदाय से। चंगेज खां का मूल नाम तेमुचिन और त्रिकोणी संघर्ष का हिस्सा नहीं था चोल। त्रिकोणी संघर्ष की अगर मैं बात करूं तो इसके अंतर्गत आते हैं पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूट। हाली पद्धति संबंधित थी बंधुआ मजदूरी से। परम भागवत की उपाधि चंद्रगुप्त द्वितीय यानी विक्रमादित्य को दी गई थी। अखिल भारतीय किसान सभा के संस्थापक या अध्यक्ष कौन थे? स्वामी सहजानंद सरस्वती, 1936 ईस्वी। सुमेलित करना है सम्राट और उसकी उपाधियों को। तो देखिए अशोक को प्रियदर्शनी की उपाधि और समुद्रगुप्त को पर क्रमांक की उपाधि, चंद्रगुप्त द्वितीय को विक्रमादित्य और स्कंदगुप्त को क्रमादित्य। सिकंदर के साथ भारत नहीं आया था डाइमेकस। सर्ग प्रतिसर्ग वंश मनवंतर और वंशानुचरित संकेत हैं किनके? पुराणों के। सप्रांग सिद्धांत के अनुसार राज्य का सातवां अंग है मित्र। ऋग्वैदिक काल में पवित्र माना जाता था गाय को। किस किले का निर्माण अकबर के राज्यकाल में नहीं हुआ? देखिए दिल्ली का किला अकबर के राज्यकाल में नहीं बना। दक्षिण भारत के पोलीगार थे क्षेत्रीय प्रशासकीय और सैन्य नियंत्रक यानी जमींदार पोलीगार को कहा जाता है। हिरण्यगर्भ जैसे धार्मिक कार्य कराता था तो दंती दुर्ग सुमेलित नहीं है। देखिए चंदेरी का युद्ध 1528 ईस्वी में हुआ, 1530 ईस्वी में नहीं। जहांगीर ने इंग्लिश खान की उपाधि दी विलियम्स हॉकिंस को। कृष्णदेव राय ने किस नगर की स्थापना की? तो वो है नागलपुर। जहांगीर ने मुख्यतः किस कला को संरक्षण दिया? तो चित्रकला को। गुलाम का गुलाम किसे कहा जाता था? इल्तुतमिश को। किस मुगल शासक ने लाला कलवंत से हिंदू संगीत की शिक्षा ली? अकबर। मुगल काल में जिस मदरसे ने मुस्लिम न्यायशास्त्र की पढ़ाई में विशिष्टता हासिल की वह स्थापित है लखनऊ में। किस वर्ष बाबर ने इब्राहिम लोदी को पानीपत की लड़ाई में पराजित किया? 1526। सर थॉमस मुरो किन वर्षों में मद्रास के गवर्नर रहे? 1820 से 1827। The roots of eminent indigo के लेखक हैं डब्ल्यू ए फेयर सर्विस। विंध्य क्षेत्र से किस शिलाश्रय में सर्वाधिक मानव कंकाल मिले? तो वो है लिवाहिया। विक्रमशिला बिहार का संस्थापक धर्मपाल को माना जाता है। खिलाफत आंदोलन के प्रमुख नेता मौलाना मोहम्मद अली और शौकत अली हैं। देवबंद आंदोलन यूपी के संयुक्त प्रांत में किस वर्ष प्रारंभ हुआ? 1866 में। मोतीलाल नेहरू और सी आर दास द्वारा 1923 में गठित स्वराज पार्टी का नाम गठित पार्टी का नाम है स्वराज पार्टी। लॉर्ड डलहौजी की विलय नीति का प्रथम शिकार राज्य था सतारा। इसे सम्मिलित करना है, सो सॉरी सुमेलित करना है। देखिए प्रथम कर्नाटक युद्ध जो है वो एक्स लॉ चैपल की संधि के अंत हुआ। तृतीय कर्नाटक युद्ध जो है वो पेरिस की संधि से अंत हुआ। द्वितीय कर्नाटक युद्ध अनिर्णायक युद्ध रहा और प्रथम मैसूर युद्ध ब्रिटिश की हार हुई। भारतीय गौरव का अंतिम सूर्य शिवाजी को कहा जाता है। किस जाति को एससी या एसटी घोषित करता है भारत का राष्ट्रपति? अंग्रेजों के विरुद्ध खान अब्दुल गफ्फार खान का आंदोलन लाल कुर्ती। किसके विरोध में रविंद्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि का परित्याग कर दिया? जलियांवाला बाग नरसंहार। देखिए गोपथ ब्राह्मण अथर्ववेद से संबंधित है। नयनार कौन थे? शैव धर्म के धर्मानुयायी थे। बल्लश्री विश्वविद्यालय गुजरात में है। हीनयान अवस्था का विशालतम सर्वाधिक विकसित शैलकृत चैत्यगृह स्थित है कार्ले लोनावाला महाराष्ट्र में। सप्तपर्णी गुफा राजगृह में है। देखिए ये प्रथम बौद्ध संगीति चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में इसका आयोजन यहीं हुआ था। द्वार समुद्रम किस राजवंश की राजधानी थी? तो वो होयसल की। वर्तमान हेलीब्रिड या हासन कर्नाटक में ये स्थित है। 345 में क्वेश्चन है, महाभारत मूलतः किस रूप में जानी जाती है? तो जय संहिता के नाम से जानी जाती है। अभिलेख जिससे ज्ञात होता है कि स्कंदगुप्त ने हूणों को पराजित किया था, तो भीतरी स्तंभ अभिलेख गाजीपुर उत्तर प्रदेश में। हर्ष द्वारा लिखित रचनाएं कौन कौन सी हैं? प्रियदर्शिका, नागानंद और रत्नावली, ये सारे नाटक हैं। शाहजहां ने शाह बुलंद इकबाल की पदवी दी दारा शिकोह को। हाथी दांत का पैमाना हड़प्पी संदर्भ में मिला था लोथल में, गुजरात में। चंपा किस महाजनपद की राजधानी थी? अंग की। द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन स्थल है वैशाली में तीन सौ तिरासी ईस्वी पूर्व। चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस को पराजित किया तीन सौ पाँच ईस्वी पूर्व। किस नगर का उल्लेख कनिष्क के रप्तक अभिलेख में नहीं है? तो श्रावस्ती का। किस सुल्तान ने गढ़मुक्तेश्वर की मस्जिद की दीवारों पर अपने शिलालेख में स्वयं को खलीफा का सहायक कहा? बलबन ने। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती शिष्य थे तो ख्वाजा उस्मान हरांसी के।
रचनाओं को सबसे पहले कौन सी लिखी गई है तो ये बताना है। तो देखिए, इंद्रावती नूर मोहम्मद ने 1743 ईस्वी में लिखी, पद्मावत मलिक मोहम्मद जायसी ने 1540 ईस्वी में लिखी, मधुमालती मंझन ने लिखी है उन 1545 में और मृगावती कुतुबन ने लिखी है 1503 में। किसने काल्पनिक वैज्ञानिक उपकरणों पर पुस्तक लिखी? तो भोज ने। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध लॉर्ड हेस्टिंग्स के टाइम पर हुआ। सिख राज का अंतिम राजा दिलीप सिंह और अवध राज्य का ब्रिटिश राज्य में विलय अठारह सौ छप्पन में हुआ। हड्डी से निर्मित आभूषण भारत में मध्य पाषाण काल के संदर्भ में प्राप्त हुए हैं महदहा से, जो भी प्रतापगढ़ में है। कौन सा हड़प्पाकालीन नगर तीन भागों में विभक्त था? धौलावीरा। वैदिक कर्मकांड में ह्रोता का संबंध है ऋग्वेद से। चतुर्थ बौद्ध संगीति कनिष्क के शासनकाल में हुई। भारतीय राजा जिसे सिकंदर ने झेलम के तट पर पराजित किया वो थे पुरु। शक संवत प्रारंभ होता है अठहत्तर ईस्वी सन से। किस स्रोत में उल्लिखित है कि प्राचीन भारत में दासता नहीं थी? मेगस्थनीज की इंडिका में। तमिल ग्रंथ जिसे लघुवेद की संज्ञा दी जाती है वो है कुशल। चोल शासकों के शासनकाल में निम्नलिखित में से कौन सा वारियम उद्यान प्रशासन का कार्य देखता था? तो टोट्टवारियम। शाहनामा का लेखक फरिश्ता किसके दरबार में था? महमूद गजनवी। औरंगज़ेब की मृत्यु के समय मराठा नेतृत्व किसने किया? ताराबाई ने। भारत भागवत संप्रदाय में भक्ति के रूपों की संख्या है नौ। बुद्ध कौशाम्बी किसके काल में आए थे? उदयन। किस धर्म को राष्ट्रकूटों का संरक्षण प्राप्त था? जैन धर्म। शक विजेता थे चंद्रगुप्त द्वितीय। रोज़गार कार्यालय की स्थापना फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल में हुई थी। उच्च शिक्षित मध्ययुगीन शासक कौन था? शेरशाह। बेसनगर अभिलेख का होलीडोरस कहाँ का निवासी था? तक्षशिला का। मध्यकालीन मध्यकालीन भारत के मुगल शासक वस्तुतः थे चुगताई तुर्क। मुगल मनसबदारी व्यवस्था के संदर्भ में सही है। देखिए, जात एवं सवार पद प्रदान किए जाते थे। मनसबदारों के तीन वर्ग थे। बलबन द्वारा प्रारंभ, सिजदा समाप्त किया शाहजहां ने। तो आज की क्लास में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर क्वेश्चंस आपको अच्छे लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाएँ, जिससे आपको वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलता रहे। Thank you.